Hey everyone, how are you? Hope कि आप ठीक होंगे। सो, आज हम डिस्कस करेंगे Pneumatic Comparators के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं Pneumatic Comparators क्या होते हैं और ये वर्क कैसे करते हैं। मेरा नाम है Anjali Sharma और आप हैं हमारे प्यारे से यूट्यूब चैनल EDUCATION CANDLE पर। आइए शुरू करते हैं। कंट्रोल्ड एयर के प्रेशर को एम्पलीफाई मीडियम के रूप में प्रयोग कर लेंथ और डायामीटर नापने की बहुत से मेथड यानी कि बहुत सी विधियाँ विकसित की जा चुकी हैं। लेकिन ये जो हमारा यंत्र है, इंस्ट्रूमेंट है, इसका प्रिंसिपल ये है कि ये जो वर्कपीस है या फिर आपकी मापी जाने वाली सतह है उस पर वायु के जेट्स भेजे जाते हैं और इन जेट्स की ओरिफिस मेजरिंग सरफेस यानी कि जो भी आपका वर्कपीस है उसकी सरफेस के निकट होती है, लेकिन उसका जो एक्चुअल कांटेक्ट है एक्चुअल सरफेस से उससे कांटेक्ट में नहीं रहती है। अगर आपके मेजरिंग सरफेस में यानी कि आपका जो वर्कपीस है अगर उसमें चेंजेस हैं, उसका जो साइज़ है उसमें परिवर्तन है, तो उससे वायु की जेट की जो ओपनिंग है उस पर प्रभाव पड़ता है, यानी कि उसमें बैक प्रेशर बनने लगता है और इस बैक प्रेशर को हम मेजर करते हैं हमारे मैनोमीटर में। सो ये है हमारा वर्किंग प्रिंसिपल Pneumatic Comparator. आइए अब इसकी कंस्ट्रक्शन जान लेते हैं। धातु के ऊर्ध्वाधर बेलनाकार पात्र में निश्चित तल तक पानी भरा होता है, जैसे कि आपको आपके डायग्राम में दिखाया गया है। यहाँ पे हमने एक ऊर्ध्वाधर बेलनाकार पात्र लिया है जिसमें हमने एक निश्चित लेवल तक ही, निश्चित तल तक ही पानी जो है वो भरा है। इसके साथ ही आप एक ट्यूब देखेंगे, यहाँ पे ये जुड़ी हुई है। इसका जो ऊपरी सिरा है ट्यूब का वो अपर चैम्बर से जुड़ा रहता है। इस बेलनाकार पात्र की तली तक आती है, यानी कि ये जो ट्यूब है आपकी ये किस तक आती है, जो आपका वर्टिकल सिलेंड्रिकल है, ये जो आपका पात्र है इसकी तली तक आती है ये ट्यूब, और इसका जो अपर एंड है वो किससे जुड़ा हुआ है, एक अपर चैम्बर से। 1.4 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर पर वायु, यानी कि 1.4 किलोग्राम पर सेंटीमी-, सेंटीमीटर स्क्वायर दाब पर वायु एयर लाइन के द्वारा जो अपर चैम्बर है आपका उसमें एंट्री करती है। इस अपर चैम्बर से एक अनुबंधित जेट दूसरे चैम्बर से, जिसका जो एग्जिट है वो बेलनाकार पात्र के बाहर लगी ये जो कांच की मैनोमीटर ट्यूब है इसमें रहता है। दूसरा चैम्बर एक फ्लेक्सिबल ट्यूब के द्वारा जो आपका मेजरिंग गेज प्लग है उससे जुड़ा रहता है और, अ, हम कह सकते हैं कि ये जो आपका पार्ट है यानी कि फ्लेक्सिबल ट्यूब है ये किसी दूसरे यूनिट जिसमें दो अनुबंधित जेट रहते हैं उनसे जुड़ा रहता है।
तो ये होता है हमारा कंस्ट्रक्शन जो आपका Pneumatic Comparator है उसका। सबसे पहले इसमें क्या है, एक ऊर्ध्वाधर बेलनाकार पात्र, एक निश्चित लेवल तक पानी भरा। उसके बाद इसमें इसकी तली तक आती हुई एक ट्यूब टांगी और इस ट्यूब का जो अपर एंड है वो आपने जोड़ दिया अपर चैम्बर से, जिसमें एयर लाइन रहती है, यानी कि 1.4 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर से यहाँ पे क्या होगी, वायु जो होगी वो प्रवेश करेगी। आ, ये जो अपर चैम्बर है आपका, ये ही इसका जो कंट्रोल जेट होगा वो दूसरे चैम्बर में जाएगा, यानी कि सेकंड चैम्बर में जाएगा। और वहाँ से ये जो सेकंड चैम्बर है ये किससे कनेक्टेड है, आपके स्केल या फिर हम कहें मैनोमीटर ट्यूब से। इससे आपको क्या पता चलेगा कि जो एयर है उसका प्रेशर कितना है। वहाँ से होती हुई जो आपकी एयर है वो जाएगी आपके मेजरिंग गेज प्लग में, या फिर आप कह सकते हैं कि एक ऐसी यूनिट में जिसके दो अनुबंधित जेट रहते हैं, यानी कि इसमें क्या होंगे, दो वो होंगे अनुबंधित रिस्ट्रिक्टेड जेट जेट रहते हैं, उनसे जुड़ी रहती है। अगर इसका हम काम देखें कि ये किस काम के लिए हम यूज़ किए जाते हैं, जो न्यूमेटिक, Pneumatic Comparator है, इन्हें हम क्यों यूज़ करते हैं, तो इन्हें हम यूज़ करते हैं किसी भी, अगर आपका आ, हम कहें सिलेंडर है, मान लीजिए अगर आपका कोई सिलेंड्रिकल पार्ट है, तो अगर आपको उसका इंटरनल व्यास नापना है, यानी कि जो उसका आंतरिक व्यास है या हम कहें बोर है, वो देखना है कि वो ठीक है या नहीं, यानी कि आ, उसकी राउंडनेस ठीक है या नहीं, ये देखनी है आपको, तो उसके लिए हम इसे यूज़ करते हैं, हमारे जो Pneumatic Comparator होते हैं उन्हें। क्यों, क्या होगा कि जब इसमें से एयर होती हुई जाएगी तो वो पता चल जाएगा, उसका जो जेट होगा उससे पता चल जाएगा कि इसका जो डायामीटर है वो इक्वल है या फिर कहीं कहीं पर उसका जो डायामीटर है वो चेंज हो गया है। ये कैसे पता चलेगा, आइए अब इसके वर्किंग में जान लेते हैं, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन में जान लेते हैं कि ये कैसे वर्क करते हैं। सबसे पहले आपको एक कंप्रेशर की ज़रूरत होती है जिससे कि आप जो एयर है उसको कंप्रेस्ड कर सकें और उसका जो प्रेशर है वो कांस्टेंट रख सकें। और फिर उस कांस्टेंट प्रेशर वाली एयर को आप यहाँ पे जो आपको एयर इनटेक दिखाया जा रहा है यहाँ से एंट्री करवाते हैं। जब आप यहाँ से एयर को एंट्री कराएंगे तो वो अपर चैम्बर से होती हुई जाएगी और अपर चैम्बर से ही हमारी जो एक ट्यूब है जो हमने ये जो आपका ऊर्ध्वाधर बेलनाकार पात्र है इसमें डाला हुआ है, तो यहाँ पे जाएगी और यहाँ से वो जो एयर होगी वो कैसे निकलेगी, पानी में बुलबुले के रूप में वहाँ से निकल जाएगी। अब वो जो एयर है आपकी वो पहले अपर चैम्बर पे गई और वहाँ से होते हुए कंट्रोल जेट हम उसका निकालते हैं यहाँ से कि हमें जितना प्रेशर चाहिए एयर का उसके अकॉर्डिंग हम एक कंट्रोल जेट निकालते हैं इस अपर चैम्बर से। और यहाँ से जब आपका कंट्रोल जेट जाएगा तो वो किस में जाएगा, जो आपका सेकंड चैम्बर है उसमें जाएगा। और सेकंड चैम्बर के साथ ही जुड़ी हुई है आपकी एक मैनोमीटर।
और इस मैनोमीटर से कनेक्टेड है आपका एक कैलिब्रेटेड स्केल। यहाँ क्या है कि जब आपके प्रेशर में चेंजेस आएंगे तो ये जो मैनोमीटर का वाटर लेवल है उसमें भी चेंजेस होंगे, यानी कि अगर आपका प्रेशर बढ़ेगा या घटेगा तो उससे ये जो आपका वाटर लेवल है इस पर फ़र्क पड़ेगा। इससे आपको पता चल जाएगा कि जो प्रेशर है वो इंक्रीज़ या डिक्रीज़ किया गया है। तो यहाँ से आपने कंट्रोल जेट को सेकंड चैम्बर में भेजा और सेकंड चैम्बर से होते हुए वो आपका गया जो मेजरिंग गेज प्लग था उसमें, जो क्या है एक फ्लेक्सिबल ट्यूब है। इसे आप फ्लेक्सिबली नीचे ऊपर यानी कि जैसे आप चाहे वैसे मूव करा सकते हैं। सो यहाँ से जो आपका कंट्रोल जेट था वो इसमें गया और यहाँ से होते हुए वो आपके जो मेजरिंग गेज प्लग है उसके अंदर चला गया। अब इस मेजरिंग गेज प्लग को हमने कैसे डाला हुआ है, हमने एक बोर लिया, बोर को मेजर करना है हमें, उसका इंस्पेक्शन करना है। तो हमने क्या किया, उसके अंदर वो जो आपका पार्ट था मेजरिंग गेज का जो पार्ट है उसको आपने उसके अंदर डाल दिया और फिर जो आपका कंट्रोल जेट था वो उसमें जाना शुरू हुआ। तो आपने क्या किया, पहले उसकी अपर पार्ट की रीडिंग ली, फिर मीडियम पार्ट की रीडिंग ली और फिर जो आपका बॉटम पार्ट है उसकी रीडिंग ली। तो वो आपको कैसे पता चलेगी, ये जो आपका मैनोमीटर है इसमें वाटर लेवल से। पहले आप क्या करेंगे, आपका जो स्टैंडर्ड होगा यानी कि जो बिल्कुल सही आपके मेजरमेंट के अकॉर्डिंग बना है उसका आप एक बार पूरी रीडिंग ले लेंगे, यानी कि ये जो आपकी मैनोमीटर में जो आपकी वाटर लेवल है उसकी रीडिंग को नोट कर लेंगे अच्छे से, मतलब अपर मीडियम और बॉटम अच्छे से बिल्कुल मेजरमेंट कर लेंगे, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये बिल्कुल ठीक पार्ट है हमारा। उसके बाद आप क्या करेंगे, उसी के रिस्पेक्टिवली यानी कि उसी के सापेक्ष आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसका मेजरमेंट देख रहे हैं कि जो इसकी डायमेंशंस हैं वो ठीक हैं या नहीं, क्योंकि हमारे कंपैरेटर्स इसी काम तो आते हैं, वो क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं हमारा जो वर्क पीस है उसको कंपेयर करते हैं किसी स्टैंडर्ड से, यानी कि किसी स्टैंडर्ड को आप लेंगे और फिर उसकी रीडिंग के अकॉर्डिंग जो आपका वर्क पीस है उसको आप मेजरमेंट करते हैं। यही होता है हमारे कंपैरेटर का वर्क। तो ये भी हम क्या कर रहे हैं, Pneumatic Comparator पढ़ रहे हैं। तो कंपैरेटर में हम सिर्फ कंपेयर करते हैं, उससे हमें पता चलता है कि हमारी जो डायमेंशंस हैं वो ठीक हैं या नहीं। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, कंपेयर ही करेंगे। तो आपने क्या किया, जो आपका बिल्कुल स्टैंडर्ड पार्ट था उसकी रीडिंग नोट कर ली और फिर बाद में मान लीजिए आपका वर्क पीस है जो आपने बनाया है, तो आपने अब अब आपको इसकी रीडिंग नोट करनी है। तो आपने क्या किया, जो आपका जेट था वो कंट्रोल जेट था उसे यहाँ पे ओपन कर दिया, यानी कि उसकी जो ओपनिंग थी उससे आपने जो एयर है वो निकालनी शुरू की। तो क्या होगी, पहले अपर पार्ट में मान लीजिए जो डायमेंशन है वो ठीक है, तो वहाँ पे जो रीडिंग थी आपकी वो आप देखेंगे तो मैच हो जाएगी। लेकिन जैसे ही आप उसे मीडियम पार्ट पे लाए तो यहाँ पे क्या है, आपकी चेंजेस है रीडिंग में, यानी कि डायमेंशन आपकी गलत हो चुकी है, ये पूरी तरह से राउंड नहीं है। तो वो आपको कैसे पता चलेगा कि जैसे जैसे ये नीचे आने लगेगा, आपका जो गेज है जैसे जैसे आप इसे नीचे करेंगे तो जो जेट है, जो एयर है वो क्या होगी, बंद होनी शुरू हो जाएगी, यानी मेजरिंग प्लग की जो ओपनिंग है वो बंद होने लगेगी। उससे क्या होगा कि बैक प्रेशर लगना स्टार्ट हो जाएगा।
जब आपकी एयर है उसको निकलने की जगह नहीं मिलेगी तो वो क्या करेगी, बैक प्रेशर क्रिएट करेगी, और जैसे ही उसमें बैक प्रेशर क्रिएट होगा तो ये जो आपका मैनोमीटर में वाटर लेवल है ये क्या होगा, डाउन होना शुरू हो जाएगा, यानी कि नीचे जाना शुरू हो जाएगा, जिससे आपको कैलिब्रेटेड स्केल की हेल्प से पता चल जाएगा कि इसका जो लेवल है वो कितना नीचे गया है, और आप उसको मेज-, अ, उसकी रीडिंग को नोट कर लेंगे और उससे आपको पता चल जाएगा कि इसकी डायमेंशन में कितना ज़्यादा वेरिएशन है। सो ऐसे ही हमारे जो Pneumatic Comparator होते हैं ये वर्क करते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि हर चीज़ के अगर लाभ है तो हानि भी है, यानी कि एडवांटेज है तो उसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। तो आइए अब Pneumatic Comparator के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में थोड़ा सा जान लिया जाए। तो अगर इसके एडवांटेज की बात की जाए तो वर्क पीस यानी कि आपका जो मापी जाने वाला पार्ट है उसके कांटेक्ट में मेजरिंग एलिमेंट नहीं आता। ये हम जानते हैं कि हम जो भी आपका मेजरिंग गेज प्लग था उसे हम बिल्कुल कांटेक्ट में नहीं कर रहे हैं, बस उसके पास ले जा रहे हैं। तो क्योंकि ये जो मेजरिंग एलिमेंट है आपका वो कांटेक्ट में नहीं आता, इससे मेजरिंग प्लग में कोई भी जो घिसाव है वो नहीं होता। तो ये इसका एक एडवांटेज है, क्योंकि अगर वो उसके कांटेक्ट में नहीं आएगा तो उसमें कोई भी घिसाव नहीं होगा। तो ये हमारे Pneumatic Comparator का एडवांटेज हो जाता है। अगर हम इसके सेकंड एडवांटेज की बात करें तो वो ये है कि यंत्र में गतिशील अंग बहुत कम हैं, यानी कि इसमें क्या है, हमने देखा कि Pneumatic Comparator कैसे वर्क करते हैं, तो आप देखेंगे कि इसमें जो मूविंग पार्ट है वो बहुत ही कम है, यानी कि बिल्कुल ना के बराबर ही है। तो जब वो मूविंग पार्ट जो है हमारे कम होते हैं तो उससे हमें क्या प्रॉफिट मिलता है, जो फ्रिक्शन है वो कम हो जाता है, और अगर फ्रिक्शन कम होगा तो इसकी एक्यूरेसी क्या होगी, ज़्यादा होगी। सो ये इसका एक एडवांटेज है कि इसकी एक्यूरेसी जो है वो अच्छी होती है। इसमें हम क्या कर सकते हैं, अधिक मैग्निफिकेशन यानी कि ज़्यादा मैग्निफिकेशन हम इस कंपैरेटर से ले सकते हैं। ऐसे, अ, छिद्र के व्यास यानी कि ऐसे जो हमारे हॉल हैं उनके डायमीटर नापने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, जहां आपको लेंथ की अपेक्षा व्यास बहुत कम हो, यानी कि आपकी लेंथ जो है वो ज़्यादा है लेकिन उसका जो डायमीटर है वो बहुत कम है, तो वहाँ आप ये जो Pneumatic Comparator है इसे बहुत ही ईजिली यूज़ कर सकते हैं। तो ये भी इसका एक एडवांटेज है। गोल छिद्र की गोलीयता और टेपर की जांच के लिए हम इसे यूज़ करते हैं। ये मैंने आपको बताया था कि हम इसे क्यों यूज़ करते हैं कि अगर हमें किसी भी पार्ट की राउंडनेस देखनी है या फिर उसका टेपर है वो, वो देखना है तो उसके लिए हम जो हमारे Pneumatic Comparator हैं उनको यूज़ करते हैं। और इसका जो ला-, लास्ट एडवांटेज है वो ये है कि जो पॉइंटर है आपका उ-, उस पॉइंटर इंस्ट्रूमेंट को आप मेजरिंग एलिमेंट से काफ़ी दूर रख सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं उसका जो मेजरिंग एलिमेंट होता है वो एक फ्लेक्सिबल ट्यूब से जुड़ा रहता है, तो उसे आप उससे दूर भी ले जा सकते हैं और उसके पास भी ला सकते हैं। सो ये होते हैं हमारे न्यूमेटिक कंपैरेटर्स के एडवांटेज। आइए अब इसके डिसएडवांटेज पे आते हैं कि इससे हमें क्या-क्या हानियाँ होती हैं।
तो स्केल प्राय यूनिफॉर्म नहीं होता है, यानी कि जो आप इसमें स्केल यूज़ करते हैं वो समान नहीं होता है। सेकंड आता है कि इसके लिए कुछ सहायक विशद साज सज्जा की आवश्यकता होती है, जैसे कि यथार्थ दाब नियंत्रक। ये मैंने आपको बताया, आपने जो डायग्राम देखा उसमें आपको कंप्रेसर नहीं दिखाया गया है, लेकिन अगर मैं आपको इसका ये डायग्राम दिखाऊँ तो यहाँ पे आपको कंप्रेसर, जो कंप्रेसर है वो दिखाया जा रहा है। इस कंप्रेसर की आपको ज़रूरत पड़ती है क्योंकि आपको उसमें क्या करना है, जो एयर है उसका प्रेशर कांस्टेंट रखना है, तो उसके लिए आपको कंप्रेसर की ज़रूरत पड़ेगी और कंप्रेसर की ज़रूरत पड़ेगी मीन्स इसका कॉस्ट जो है वो बढ़ जाएगा। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है। अलग-अलग मेजरिंग के लिए अलग-अलग गेज हेड की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि आपके जो गेज हेड है वो एक ही मेजरमेंट के नहीं होते। अगर आपको अलग-अलग डायामीटर्स मेजर करने हैं तो आपको उसके लिए अलग-अलग गेज हेड्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है कि आप उसकी एक ही गेज हेड की हेल्प से जो है, आपकी डायमेंशंस हैं अलग-अलग पार्ट्स की वो नहीं ले सकते, आपको अलग-अलग गेज हेड्स लेने पड़ेंगे। जो लास्ट डिसएडवांटेज है वो ये है कि ये पोर्टेबल नहीं है, यानी कि इसको आप एक जगह से उठाकर दूसरी जगह नहीं रख सकते। तो ये जो आपका Pneumatic Comparator है ये पोर्टेबल नहीं है, जिसकी वजह से आपके बहुत से ऐसी इंडस्ट्री, इंडस्ट्री हैं जिनके एप्लीकेशन में आप इन्हें यूज़ नहीं कर सकते। यानी कि कुछ इंडस्ट्रीज़ ऐसी होती हैं जहां आपको पोर्टेबल कंपैरेटर चाहिए, मतलब आपको यूज़ करने हैं कंपैरेटर लेकिन वो पोर्टेबल होने चाहिए, तो वो जो इंडस्ट्री है हमारी वो इसे यूज़ नहीं कर सकती क्योंकि ये पोर्टेबल नहीं है। सो ये होते हैं इसके advantage and disadvantages. I hope कि आपको Pneumatic Comparator अच्छे से समझ आ गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching, thank you so much.